तो इस क्वेश्चन को देखते हैं। यह क्वेश्चन बेसिकली स्टेटिक्स का क्वेश्चन है। इसमें देखते हैं हम लोग, सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें क्या कैलकुलेट करना है, इसमें समझना है कि अधिकतम और न्यूनतम प्रेक्षण का अंतर क्या कहलाता है। ठीक है, तो एक ऑब्जर्वेशन है जिसमें एक मैक्सिमम वैल्यू है और एक जो है मिनिमम वैल्यू है, इसका डिफरेंस अंतर क्या कहलाता है, तो उसको बोलते हैं रेंज। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है वैसे भी। रेंज इज इक्वल टू क्या होती है, maximum value minus minimum value. ठीक है, तो रेंज का मतलब यहाँ क्या हुआ, परिसर। तो इस तरीके से इसका जो आंसर सही है वो आपका सी आंसर इसमें करेक्ट है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.